पता नहीं कुछ दिनों से क्यों मुझे Meesho से चीप ही चीज़ें परचेज़ हो रही हैं, बहुत ही घटिया। Hello everyone, welcome back to my channel Bulbul dashing fashion. और कैसे आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। और तो आज फिर एक और न्यू वीडियो मैं आपके लिए लेके आई हूँ जो मेरे होने वाले बैग्स पे। हाँ जी हाँ, ये बैग्स है जो मैंने फिर से Meesho से ऑर्डर करे थे। तो ये जो बैग्स, Too bags मुझे रिसीव हुए हैं, बहुत ही Cheap quality के हैं, पर बहुत ही बैग भी बहुत ही ज़्यादा चीप ही हैं। मैं आपको बता देती हूँ, बैग की क्वालिटी भी बता देती हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पे मुझे Too bag मिले हैं, एक है Black colour का और एक है Brown colour का। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं हम Black colour की। ब्लैक वाला जो बैग है आप देख सकते हो, इस तरफ से कुछ इन्होंने यहाँ पर एक तनी दे रखी है, तो तनी के पास ही एक लॉक दे रखा है। इस तरह से हम इस लॉक को <clears throat> निकाल सकते हैं, इस तनी को इस तरह से लॉक से बाहर, और ये लॉक भी लग जाएगा इस तनी का। पर इसका मुझे लगता नहीं कोई बेनिफिट है, सिर्फ इसको इस तरह से पकड़ेंगे तो सामान जो है हमारा इस तरह से नीचे चला नीचे चला जाएगा। तो ये तो एक्स्ट्रा ही लगा रखी है इन्होंने शो के लिए, बाकी इसका कोई फ़ायदा तो है नहीं तनी का। तो इसकी ज़िप की बात करें तो ज़िप की क्वालिटी है जो मुझे अच्छी लगी, काफ़ी अच्छी लगी सिर्फ ज़िप की क्वालिटी मुझे। तो अंदर की बात करते हैं, अंदर आप देख सकते हो इस तरह का अंदर से कुछ कपड़ा इन्होंने दे रखा है, कुछ एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लगाया है, एक्स्ट्रा पॉकेट नहीं है कोई भी, बिल्कुल ही ये पॉकेट की तरह छोटा सा बना रखा है, चुटकू सा उन्होंने। जैसे कि ये इसीलिए होता है कि जैसे कि आप अपने मेकअप के जो सामान, मेकअप का जो सामान होता है, क्रीम वगैरह अगर आप कि ट्रैवल कर रहे हो तो इसमें डाल के आप लेके जा सकते हो ट्रैवल के लिए। <clears throat> तो अंदर तो कोई पॉकेट नहीं है और बाहर भी दोनों तरफ से कोई भी पॉकेट नहीं है। और साइज़ इसका बहुत ही ज़्यादा छोटा है, साइज़ इसका इतना छोटा है कि इसमें आपकी चीज़ें तो काफ़ी ज़्यादा आ जाएंगी, पर अगर आप कोई बड़ा ड्रैल वगैरह, कंघी वगैरह डालते हो तो वो इसमें नहीं आएगी। तो ये आप देख सकते हो, बाकी पूरी तरह से सिंपल है। तो बाकी इनकी सीन्स की बात करते हैं तो सीन्स तो बहुत ही बेकार सीन्स हैं इन बैग्स की दे रखी है। स्टफ़ की बात करें तो स्टफ़ थोड़ा सा ना लेदर का टच आता है, पर लेदर नहीं है ये, बिल्कुल थोड़ा सा ना नकली सा कुछ स्टफ़ है इसका। तो, तो दूसरे बैग की बात करते हैं। दूसरा बैग है Brown colour का है बैग, ये लाइट Brown colour का है। तो दूसरे बैग में भी इस तरह से कुछ तनी दे रखी है जिसका कोई बेनिफिट ही नहीं है तनी का। तो बाकी इसका साइज़ थोड़ा सा ना इससे बड़ा है, ये छोटा साइज़ है और ये बड़ा साइज़ है, थोड़ा सा ज़्यादा भी नहीं बड़ा है, आपको मैं बता ही देती हूँ। बिल्कुल थोड़ा सा एक फिंगर जैसा इसका जो साइज़ है वो बड़ा है। एक फिंगर से ही नीचे लगा लो और एक फिंगर से इस तरफ लगा लो, ज़्यादा बड़ा नहीं है ये बैग।
तो इसकी जो मुझे ज़िप मिली है, ज़िप का जो लॉक है वो मुझे दिया ही नहीं है इन्होंने। इस तरह का जैसे हैंग लगा हुआ है जिप में, जिसके हम आसानी से ज़िप ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं, इन्होंने वो लॉक दिया ही नहीं मुझे, सिर्फ इस तरह का है कुछ। तो आप देख सकते हो जिप तो इन्होंने मुझे अच्छी दी है, जिप की क्वालिटी अच्छी है, पर जिससे जो पकड़ने वाला हैंग होता है, जिससे ज़िप हम खोलते हैं और ओपन करते हैं, वो नहीं दिया है इन्होंने। तो बाकी बात करते हैं इसके भी स्टफ़ की, तो स्टफ़ भी इसका सेम वैसा ही है, नकली नकली सा जो जिसे लेदर बोल देते हैं वैसा ही है स्टफ़ इसका कुछ। तो इसके जो सीन्स की हम बात करते हैं तो सीन्स तो फ्रेंड्स मैं आपको बता देती हूँ, बहुत ही ज़्यादा Cheap quality का ये मुझे बैग परचेज़ हुआ है। आप देख सकते हो ये जो सीन्स इन्होंने यहाँ पे दे रखी है, ये बहुत ही ज़्यादा घटिया सीन्स है। कभी भी ये बैग जो है मेरा फट सकता है, तो इस पे तो मेरा सामान ज़्यादातर नहीं चलेगा। जैसे कि मैं और भी आपको यहाँ पे बता देती हूँ, बहुत ही कच्चे तरीके से इन्होंने सीन्स दे रखी है। अंदर भी इसके सेम वही कपड़ा है, कोई भी पॉकेट नहीं है, कुछ भी नहीं है। इसमें थोड़ा सा सामान उससे ज़्यादा आ जाएगा, बाकी और इसमें कुछ खासियत नहीं है। तो इसका जो इस तरह से देखा जाए ऊपर ऊपर वाला स्टफ़ है, ये आप देख सकते हो, ये भी निकलने वाला है, ये भी निकल ही जाएगा, एक दो दिन में ये निकल जाएगा। इतना Cheap quality के ये पर्स मुझे परचेज़ हुए हैं। इन थोड़े बहुत पैसे तो मेहनत के ही होते हैं, कम से कम आप, आप अच्छी अच्छी चीज़ तो दो हमें। मुझे Meesho से काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें परचेज़ हुई है, पर पता नहीं कुछ दिनों से Meesho पर बहुत ही ज़्यादा मुझे घटिया चीज़ें मिल रही हैं। मैंने साड़ी की वीडियो बनाई थी, उसका भी जो ब्लाउज़ था वो भी बहुत ही ज़्यादा घटिया परचेज़ हुआ था मुझे। और अभी ये बैग है, बैग भी बहुत ही ज़्यादा बेकार और घटिया मुझे परचेज़ हुए हैं। तो आप देख सकते हो क्वालिटी इनकी बिल्कुल ज़ीरो है, कोई फ़ायदा नहीं है लेने का। प्लीज़ इसे नहीं लेना आप, क्योंकि इसकी जो सीने हैं वे निकल जाएंगी, सामान आपका बाहर आ जाए, गिर जाएगा अगर ये सीन फट गई तो। कोई फ़ायदा नहीं है आपको इस पे पैसे इन्वेस्ट करने में, तो प्लीज़ आप इसको नहीं लेना। तो मैंने इसको परचेज़ किया है वन फिफ्टी फोर में, तो वन फिफ्टी भी बहुत ज़्यादा होते हैं। वैसे मैं मॉल में गई थी, वहाँ पर मैंने ऐसा एक बैग देखा था, तो वो कुछ और क्वालिटी का था, वो मुझे हंड्रेड में पड़ा था, वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया था मेकअप सामान डालने के लिए। तो ये थोड़ा सा मतलब कि सामान इसमें अगर आप कहीं पे जा रहे हो, ट्रैवल कर रहे हो, तो उसमें इसमें आप दवाइयाँ वगैरह या अपना मेकअप का सामान थोड़ा सा कुछ रख सकते हो। वैसे तो ये बेकार है और किसी काम का नहीं है। अगर आप ट्रैवल में भी लेके जाते हो तो ये बैग जो हैं ज़्यादा देर तक चलेंगे भी नहीं, जल्दी सी फट जाएंगे। जैसे कि आप सीन्स वगैरह देख रहे हो, सीन्स भी बहुत ही ज़्यादा बेकार दे रखी है इन्होंने। कोड मैं नीचे दे दूँगी, पर मुझे यही कहना है कि प्लीज़ इसे परचेज़ मत करना। पता नहीं क्यों मुझे Meesho से कुछ दिनों से अच्छी चीज़ें परचेज़ नहीं हो रही है, तो पता नहीं किस वजह से। ये बैग देखने में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते थे, यहाँ पे मैं इमेज लगा दूँगी स्क्रीन पे, आप देख लेना कि ये बैग किस तरह से लगते हैं। दो बैगों का इनको ऑफ़र दे रखा था इन्होंने, तो मैंने दोनों ही बैग परचेज़ करे हैं।
बाकी इनकी क्वालिटी मैंने आपको बता दी है, बहुत ही बेकार है। प्लीज़ इसे परचेज़ मत करना मेरी तरफ से। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you, bye bye.